Hello students, welcome back to collection of study YouTube channel. आज मैं आपको DAV Class 7 Hindi ज्ञान सागर के पाठ 20 कर्मवीर का सॉल्यूशन देने वाली हूँ। तो चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं। इस कविता में से कठिनाई आने पर वीर और कायर व्यक्ति कैसा व्यवहार करते हैं? कठिनाई के आने पर वीर विचलित हुए बिना विघ्नों को गले लगाते हैं और बाधाओं के बीच रास्ता बनाते हैं, जबकि कायर कठिनाई के आगे धीरज खोते हुए दिखाई पड़ते हैं और मुसीबतों के सामने घुटने टेक देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, वीर व्यक्ति की किन्हीं चार विशेषताओं के बारे में बताइए। वीर व्यक्ति किसी भी स्थिति में अपना धीरज नहीं खोते हैं, वे बाधाओं का मुकाबला करते हैं, उनके मुख से कभी भी उफ नहीं निकलता और वे हमेशा अपने कर्म में लीन रहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, पर्वत के पांव कब उखड़ जाते हैं? जब उत्साही व्यक्ति पूरे जोर शोर के साथ पर्वत को धकेलता है तो पर्वत के भी पांव उखड़ जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4, किन किन उदाहरणों के द्वारा कवि ने मनुष्य के अंदर छिपे गुणों के बारे में बताया है? कवि ने मेहंदी और दिए का उदाहरण प्रस्तुत कराकर मानव के अंदर छिपे गुणों के बारे में बताया है। मेहंदी के लाली का प्रयोग उसी समय हो सकता है जब पीसा जाए और दिए से रोशनी तभी प्राप्त की जा सकती है जब उसे जलाया जाए। ठीक उसी प्रकार मनुष्य के गुणों की पहचान भी विपरीत परिस्थिति में ही संभव है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 5, कविता के आधार पर नीचे कुछ कथन दिए गए हैं। सही कथनों के आगे सही और गलत कथनों के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। गलत कथन को सही करके दोबारा कॉपी में लिखिए। विपत्ति से सभी घबराते हैं, गलत। वीर सभी बाधाओं का हंसकर सामना करते हैं, सही। संकट के समय भी हमें काम करते रहना चाहिए, सही। कोशिश करने पर बड़ी से बड़ी मुसीबत समाप्त हो जाती है, सही। वीर स्वयं में विपत्ति होते हैं, गलत। स्टूडेंट्स जो जो सेंटेंस गलत है आप लोग उसे अपनी कॉपी में सही करके लिखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। कांटों में राह बनाते हैं का अर्थ है कठिनाइयों में भी अपनी लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहना। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है का अर्थ है कोशिश करने पर बड़ी से बड़ी मुश्किलें आसान हो जाती है।
गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर का अर्थ है मनुष्य उच्च कोटि के गुणों का स्वामी है। बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है का अर्थ है जो प्रयास करता है वही सफलता प्राप्त करता है। नेक्स्ट देखते हैं भाषा की बात। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। इन पंक्तियों के अंत में आती है, दहलाती है जैसे तुक मिलने वाले शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसे तुकबंदी कहते हैं। कविता में से तुकबंदी के अन्य शब्दों को छांटकर लिखिए। लगाते हैं, बनाते हैं, कहते हैं, गाते हैं, सहते हैं, रहते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये सब जो वर्ड्स है ये तुकबंदी वाले शब्द हैं, मिलते जुलते, गाते हैं, बनाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए उदाहरण की तरह कविता की पंक्तियों को हिंदी वाक्य रचना के अनुसार लिखिए। सुरमा नहीं विचलित होते, सुरमा विचलित नहीं होते। मानव जब जोर लगाता है, जब मानव जोर लगाता है। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके आदमी के मग में। जग में कौन ऐसा विघ्न है जो आदमी के मग में टिक सके। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। जब नर खम ठोक ठेलता है तब पर्वत के पांव भी उखड़ जाते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ भी मत लिखिएगा। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हम लोगों का सॉल्यूशन वीडियो कंप्लीट हो गया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशन वीडियोस लाती रहती हूँ। स्टूडेंट्स यदि आप किसी और चैप्टर का एक्सप्लेनेशन या सॉल्यूशन वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और अपने दोस्तों के भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.